नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कोरोना वैक्सीन के बारे में। कोरोना वैक्सीन को देखकर आप ये कैसे पता कर सकते हैं कि कौन सी वैक्सीन असली है, कौन सी वैक्सीन नकली है। इसके अलावा आप अपने सर्टिफिकेट की जांच कैसे कर सकते हैं कि कौन सा सर्टिफिकेट असली है, कौन सा नकली है। क्योंकि भारत में बहुत जगह से ऐसे केस आए हैं जहां पर लोगों को नकली वैक्सीन लगाई गई है। तो आज हम आपको इस वीडियो में वैक्सीन वैक्सीन संबंधित सारी जानकारी देने वाले हैं कि आप वैक्सीन की सिर्फ बोतल को देखकर ये कैसे पता कर सकते हैं कि ये वैक्सीन असली लग रही है या नकली लग रही है, या कौन-कौन सी सावधानियां हमें बरतनी चाहिए वैक्सीन लगवाने से पहले। दरअसल 21 जून से भारत में नई vaccination पॉलिसी लागू की गई है। 21 जून के बाद भारत, भारत में दुनिया का सबसे बड़ा vaccination अभियान चालू हुआ है। सभी को वैक्सीन लगाई जा रही है। अभी तक करीब बत्तीस करोड़, बत्तीस करोड़ लोगों को वैक्सीन लग चुकी है। इसके साथ ही भारत में फर्जी वैक्सीन के भी बहुत सारे केस आ रहे हैं। महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल से बहुत से लोगों को फर्जी वैक्सीन लगाई गई है। इसमें टीएमसी के एक सांसद भी हैं। पश्चिम बंगाल में टीएमसी की सांसद हैं मिमी चक्रवर्ती, इनको भी फर्जी वैक्सीन लगाई गई है। इसके अलावा मुंबई में अगर हम बात करें तो मुंबई में 390 लोगों को फर्जी वैक्सीन लगाई जा चुकी है। तो इसलिए हम आज आपको बता रहे हैं कि आप फर्जी वैक्सीन और असली वैक्सीन में कैसे फ़र्क कर सकते हैं, क्योंकि भारत में बहुत जगह पर फर्जी वैक्सीन लगाई जा रही है, लोगों को लूटा जा रहा है, पैसे लिए जा रहे हैं उनसे और उनको फर्जी वैक्सीन लगाई जा रही है। कहीं पर एंटीबायोटिक वैक्सीन लगाई जा रही है, कहीं पर खुल खुजलियाँ मिटाने की दवा मरीजों को लगाई जा रही है, लोगों को लगाई जा रही है। तो आपको फर्जी वैक्सीन की जांच करने के लिए सबसे जो मुख्य बातें हैं वो आपको ये बातें ध्यान रखनी है। जो आपको वैक्सीन लगाई जा रही है उस पर आपको सबसे पहले ये देखना है कि जो उसको जो लेवल रहता है वो ठीक तरीके से लगा है या नहीं है, जो ऊपर का ढक्कन है वो सही तरीके से एकदम पैक लगा है या नहीं लगा है, ये आपको सबसे पहले देखना है। इसके अलावा बॉटल पर आपको एक्सपायरी डेट देखनी है, एक्सपायरी डेट देखनी है, उस पर स्टोरेज की जो इन्फॉर्मेशन होती है वो आपको देखनी है कि सही तरीके से उस पर एक्सपायरी डेट लिखी गई है नहीं लिखी गई है, स्टोरेज की इन्फॉर्मेशन उस पर लिखी गई है नहीं लिखी गई है। इसके अलावा आपको एक चीज़ और देखनी है कि आपको इसको देखना है कि इसकी दोबारा पैकिंग तो नहीं की गई है। बॉटल को अच्छी तरीके से देख के आपको ये पता करना है कि इस बॉटल की दोबारा पैकिंग तो नहीं की गई है। बॉटल को आपको देखना है कि सही तरीके से जो इसकी सैम्पलिंग है वो कहीं पर मिस्टेक तो नहीं है, स्पेलिंग इसकी मिस्टेक तो नहीं है। जो कोविड नाइन्टीन लिखा रहता है, कोविड नाइन्टीन वैक्सीन, इसकी आपको स्पेलिंग सही से देखना है कि कहीं स्पेलिंग इसकी गड़बड़ तो नहीं है, क्योंकि नकली वैक्सीनों में यही हो रहा है कि यहाँ पर सैंपल में ऐसी कुछ लिख देते हैं, वो उल्टी सीधी उल्टी सीधी चीज़ें लिख के लोगों को वैक्सीन लगाई जा रही है। वैक्सीन की जो बॉटल होती है ये वाली आपको देखनी है कि सही तरीके से सलामत है या नहीं है, उस पर कोई स्क्रैच तो नहीं है, निशान तो नहीं है उस पर कुछ और। और बॉयल जो कि जो लिक्विड उसमें भरा रहता है उस लिक्विड को आपको अच्छे से देखना है कि उस लिक्विड में कोई ग्लूकोज वगैरह पानी की तरह तैर तो नहीं रहा है, ठीक है, उस बोतल में कोई ऐसा पदार्थ तो नहीं है जो तैर रहा हो, क्योंकि जो असली वैक्सीन होती है उसमें इस तरह की चीज़ें नहीं होती हैं। आपको सही तरीके से इसकी ये बॉटल मिलेगी, सही तरीके सही तरीके से उसकी स्पेलिंग मिलेगी। इसके अलावा आपको अच्छी तरीके से एक्सपायरी डेट और जो उसकी स्टोरेज इन्फॉर्मेशन है वो आपको उस पर लिखी मिलेगी, ठीक है, सही तरीके से उसकी पैकिंग होगी। तो ये सारी चीज़ें असली वैक्सीन में होती हैं। अब हम आपको बताते हैं कि आपको मैसेज कब आता है। जब आप वैक्सीन लगवाते हैं उसके बाद तुरंत ओनली पाँच मिनट बाद मैसेज आ जाता है। लेकिन अगर कहीं आप गांव वगैरह में लगवा रहे हैं वैक्सीन तो एक दो दिन लग सकते हैं, क्योंकि गांव में ऑनलाइन सुविधा नहीं होती है, इस कारण से आपको एक दो दिन मैसेज आने में लग सकती हैं। लेकिन अगर आपको एक दो दिन से ज़्यादा लग रहे हैं तो आप इसकी जानकारी लीजिए, ठीक है, उसके बारे में सही तरीके से फुल इन्फॉर्मेशन लीजिए, ठीक है। ऐसा आपके पास मैसेज आ जाता है। मैसेज आने के बाद तुरंत बाद एक दो घंटे बाद या दस बीस मिनट बाद आपके पास इस तरीके का एक सर्टिफिकेट डाउनलोड, मतलब सर्टिफिकेट डाउनलोड होने लगता है। इस मैसेज के साथ में आपको एक लिंक आती है, उस लिंक पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके पास इस सर्टिफिकेट डाउनलोड हो जाएगा। इस सर्टिफिकेट में आपको जो खास चीज़ें देखनी है वो ये देखनी है कि इस सर्टिफिकेट इस सर्टिफिकेट में आपका सही तरीके से नाम डला होगा, आपकी एज डली होगी, जेंडर डला होगा, आपकी जो आईडी है जैसे कि आधार नंबर है वो सही तरीके से डला होना चाहिए, जो आपकी बेनिफिशियरी आईडी है वो यहाँ पर डली रहेगी, आपको कौन सी वैक्सीन लगी है इसका नाम यहाँ पर डला मिलेगा आपको, इसके अलावा कौन सी डेट को वैक्सीन लगी है ये आपको मिलेगा, किसने वैक्सीन लगाई है, कौन से सेंटर पर वैक्सीन लगी है, तो ये सारी चीज़ें आपको अपने सर्टिफिकेट में मिलती हैं। सर्टिफिकेट की अगर आप जांच करना चाहते हैं कि आपका सर्टिफिकेट सही है, असली है, तो सर्टिफिकेट के साथ में आपको एक क्यू आर कोड मिलता है, ये वाला कोड, ये वाला कोड आपको अपने मोबाइल पर स्कैन करना है। जैसे ही आप स्कैन करेंगे तो आपको जो कोविन की वेबसाइट है जो गवर्नमेंट की CoWIN dot com CoWIN dot com website है, उस पर आपको इस तरीके का पूरा सर्टिफिकेट खुल जाएगा। अगर आपको स्कैन करने के बाद ये सर्टिफिकेट खुल रहा है तो आपका सर्टिफिकेट असली है, ठीक है। अगर आपको ये स्कैन करने के बाद कोई भी सर्टिफिकेट नहीं खुल रहा है वेबसाइट पर, तो समझ जाइए कि आपका जो सर्टिफिकेट है वो नकली है। क्योंकि बहुत जगह से ऐसे केस आए हैं कि आपको नकली सर्टिफिकेट दिए जा रहे हैं, अस्पताल कहीं का है, मरीज का नाम कुछ और है, कहीं पर लगा है, किसी तारीख को भी डोज लगा है, ठीक है। तो ये गलत जानकारी भर के आपको सर्टिफिकेट दिया जा रहा है, तो आपको सर्टिफिकेट की सही से जांच कर लेनी है। इसके अलावा अगर आप असली और नकली में सिंपल सा फ़र्क ये है कि अगर आप वैक्सीन लगवाने जा रहे हैं तो आपको जहाँ तक हो सके सरकारी सेंटर को चुनना है। सरकारी सेंटर में क्या रहता है कि फर्जी वैक्सीन लगने के चांस बहुत ही कम होते हैं। अगर आप प्राइवेट सेंटर में जा रहे हैं तो आप कोविन जो वेबसाइट है या कोविन जो ऐप है उस पर आप देख सकते हैं कि जो प्राइवेट सेंटर जहां पर आप वैक्सीन लगवाने जा रहे हैं वो उस कोविन पोर्टल पर सेंटर है या नहीं है, क्योंकि जितने भी प्राइवेट सेंटर हैं वो कोविन ऐप पर या कोविन की जो वेबसाइट है उस पर उपलब्ध हैं। उसके अलावा किसी भी जगह को सरकार ने परमिशन नहीं दी है वैक्सीन लगाने के लिए, तो आप कोविन ऐप पर जाकर वैक्सीन सेंटरों के नाम देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको वैक्सीन लगी है तो आप एक महीने बाद अपना एंटीबॉडी टेस्ट करवा सकते हैं। अगर आपके शरीर में एंटी, अगर आपको सही वैक्सीन लगी है तो आपके शरीर में एंटीबॉडी बन गई होंगी। ये असली वैक्सीन लगाने की पहचान है। आपके शरीर में एक महीने के अंदर एंटीबॉडी बनने लगती हैं। तो आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि हमारा भी सपोर्ट रहे। हम भी बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं तो आपका सपोर्ट बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है हमारे लिए। ऐसे ही सपोर्ट बनाए रहें और वीडियो को शेयर ज़रूर करें ताकि आपके अलावा आपके जो रिश्तेदार हैं, आपके जो दोस्त हैं, उन सभी को ये सही जानकारी आपके पास आपके द्वारा मिल सके। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।